Class 10th का मैथ्स का Chapter 9 जिसका नाम है SomeApplicationsofTrigonometry, इस चैप्टर की Exercise 9.1 के question number 6 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 9.1 का question number 6 सॉल्व करते हैं। A 1.5 metre tall boy, एक ना बॉय है, उसकी हाइट में दे रखी है 1.5 metre, is standing at some distance from a 30 meter tall building. सामने एक बिल्डिंग है और बिल्डिंग की हाइट हमें दे रखी है 30 मीटर। अब जो बॉय है ना वो बिल्डिंग से कुछ डिस्टेंस दूर खड़ा हुआ है। एग्जैक्टली कितना डिस्टेंस दूर खड़ा हुआ है वो नहीं दे रखा। The angle of elevation, देखो angle of elevation देखते ही आपने समझ जाना है कि नीचे से ऊपर की तरफ देखना है। जब नीचे से ऊपर की तरफ देखते हैं तो जो एंगल बनता है उसी एंगल को angle of elevation बोलते हैं। The angle of elevation from his eyes to the top of the building increases from 30 degree to 60 degree as he walks towards the building. अब सिचुएशन ये है, एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग की हाइट में दे, दे रखी है 30 मीटर, बिल्डिंग से कुछ डिस्टेंस दूर एक बॉय खड़ा हुआ है और बॉय की हाइट दे रखी है 1.5। बॉय जब वहां से बिल्डिंग की तरफ देखता है तो angle of elevation होता है 30 डिग्री का। फिर जो बॉय है ना वो बिल्डिंग की तरफ थोड़ा सा मूव कर जाता है, कुछ डिस्टेंस वो आगे की तरफ आ जाता है। थोड़ा सा आगे आने के बाद जब वो दोबारा से बिल्डिंग की तरफ देखता है तब angle of elevation 30 से इंक्रीज होके 60 डिग्री का हो जाता है। मतलब पहले जब वो देख रहा था तो angle of elevation 30 degree का था, थोड़ा सा आगे आने के बाद जब वो दोबारा से बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है तो उस समय angle of elevation 60 degree का बन रहा होता है। Find the distance he walked towards the building. Finally हमने ये कैलकुलेट करना है कि कितना डिस्टेंस वो बिल्डिंग की तरफ मूव किया था। क्वेश्चन क्लियर हो गया। एक बॉय है, बॉय की हाइट है 1.5 मीटर, उसके सामने एक बिल्डिंग है और बिल्डिंग की हाइट में दे रखी है 30 मीटर। वो वाला बॉय अपनी पोजीशन से जब बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है तब angle of elevation होता है 30 डिग्री का। फिर वो थोड़ा सा डिस्टेंस आगे की तरफ मूव कर जाता है। कुछ डिस्टेंस आगे आ जाने के बाद जब वो दोबारा से बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है तब angle of elevation 60 degree का बन रहा होता है। अब हमने पता ये लगाना है कि कितना डिस्टेंस वो आगे की तरफ मूव कर गया था। क्लियर हो गया। अभी जो मैं सिचुएशन दे रखी है ना, इसके हिसाब से सबसे पहले आप डायग्राम ड्रॉ करोगे। सबसे पहले आपने ये नीचे वाला ग्राउंड लेवल बनाना है, उसके बाद आप ये वाली लाइन बनाओगे जो कि बिल्डिंग को रिप्रेजेंट कर रही है। बिल्डिंग की जो टोटल हाइट है वो 30 मीटर है, मतलब ये बॉटम मोस्ट पॉइंट से लेकर ये जो टॉप मोस्ट पॉइंट है यहाँ तक की जो टोटल हाइट है वो 30 मीटर है।
अब जो बॉय है वो बिल्डिंग से कुछ डिस्टेंस दूर खड़ा हुआ था, तो ये जो नीचे वाला डिस्टेंस है ये हमें देने रखा, लेकिन हमें बॉय की हाइट दे रखी थी ना 1.5 मीटर, तो आपने हाइट को रिप्रेजेंट करना है। ये 1.5 मीटर को आप शो करोगे। अब जो आंखें होती है वो ऊपर की तरफ होती है ना, तो यहाँ से 1.5 मीटर ऊपर इस पॉइंट से आपने सारे के सारे एंगल्स बनाने हैं। तो 1.5 मीटर शो करके फिर से आपने हॉरिजॉन्टल लेवल बनाना है। पहले आप हॉरिजॉन्टल लेवल बनाओगे, फिर इस पोजीशन से जब वो बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है, शुरुआत में जब वो अपनी पोजीशन से बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है तब angle of elevation बन रहा होता है 30 डिग्री का। फिर वो अपनी पोजीशन से थोड़ा सा डिस्टेंस आगे की तरफ आ जाता है, एक नई पोजीशन पे आ जाता है। थोड़ा सा डिस्टेंस आगे आ जाने के बाद यहां से जब वो दोबारा बिल्डिंग के टॉप की तरफ देखता है तब angle of elevation 60 degree का होता है। पहले एंगल 30 का था, अब एंगल इंक्रीज होके 60 का हो गया। जैसे जैसे आप बिल्डिंग की तरफ मूव करोगे ना, angle of elevation increase होता जाता है। सिचुएशन क्लियर होगी। जो टोटल हाइट है वो थी 30 मीटर, बॉय की हाइट दे रखी थी 1.5। अगर ये वाला डिस्टेंस 1.5 है तो ये वाला डिस्टेंस भी 1.5 ही होगा। इसका रीजन है बाय सिमेट्री या फिर बाय कॉमन सेंस। तो टोटल 30 है, 30 में से ये वाला 1.5 सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो सी से लेकर डी तक ये वाला जो डिस्टेंस है ना वो फिर 28.5 हो जाएगा। बिल्डिंग की जो टोटल हाइट है वो तो 30 मीटर थी ना, 30 में से ये वाला 1.5 माइनस करो ना, ये वाला 1.5 माइनस करेंगे तो अब ये डी से लेकर सी तक ये वाला जो डिस्टेंस है वो 28.5 मीटर का है। डायग्राम क्लियर हो गया। सबसे पहले क्या बनाओगे, ग्राउंड लेवल बनाओगे, उसके बाद ये वाली लाइन बनानी है जो कि बिल्डिंग को रिप्रेजेंट कर रही है जिसकी हाइट 30 मीटर है। फिर बिल्डिंग से कुछ डिस्टेंस दूर, ये डिस्टेंस देने रखा, यहाँ पे बॉय खड़ा हुआ था, आपको बॉय की हाइट दे रखी थी ना 1.5, तो पहले आपने 1.5 मीटर बनाना है। अब इस पॉइंट से आपने सारे के सारे एंगल्स बनाने हैं। यहां से दोबारा से पहले आप हॉरिजॉन्टल लेवल बनाओगे, यहां से जब देखते हैं टॉप को तो एंगल 30 का बनता है। थोड़ा सा आगे आ जाने के बाद दूसरी पोजीशन से जब देखते हैं तो एंगल 60 का बनता होता है। और ये ए से लेकर बी तक कितना डिस्टेंस वो आगे की तरफ मूव कर गया था ये हमने कैलकुलेट करना है। ए से लेकर बी तक की जो लेंथ है वो हमने कैलकुलेट करनी है। डायग्राम क्लियर हो गया। अब आते हैं सॉल्यूशन के ऊपर। ये आपको पता चल गया ना 28.5 कैसे आ रहा है। टोटल हाइट 30 थी, 30 में से ये वाला 1.5 माइनस किया तो सी से लेकर डी तक ये वाला जो डिस्टेंस है वो 28.5 आ गया। अब इस डायग्राम में पहले छोटे वाला ट्रायंगल देखना, ये बी सी डी छोटे वाला ट्रायंगल नजर आ गया आपको। छोटे वाले ट्रायंगल की आपको ये वाली साइड की लेंथ पता है और ये वाला एंगल भी पता है। अगर आपको ट्रायंगल की एक साइड और एक एंगल पता हो तो उस इंफॉर्मेशन को यूज करके हम बाकी की जो साइड्स है ना उनकी लेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। तो छोटे वाले ट्रायंगल के अंदर ट्रिग्नोमेट्री को यूज करके आप बी से लेकर सी तक ये वाली जो लेंथ है पहले उसे कैलकुलेट कर लोगे।
जब आपके पास ये लेंथ आ गई, बीसी की वैल्यू आपके पास आ गई, फिर आपने बड़े वाले ट्रायंगल की बात करनी है। ये बड़ा वाला ट्रायंगल नजर आया ए सी डी, बड़ा वाला ट्रायंगल। बड़े वाले ट्रायंगल में भी ये वाली जो साइड है उसकी लेंथ 28.5 है, ये तो आपको पता है ना। तो बड़े वाले ट्रायंगल में ट्रिग्नोमेट्री यूज करके हम ए से लेकर सी तक ये वाली लेंथ कैलकुलेट कर लेंगे। जब आपके पास ए से लेकर सी तक ये वाली लेंथ आ गई है, उसमें से ये बी सी माइनस करेंगे तो ए बी की वैल्यू आ जाएगी और यही हमने फाइंड करनी है। क्लियर हो गया हम करने क्या वाले हैं? दो ट्रायंगल्स आपको यूज करना पड़ेगा, दो ट्रायंगल्स में ट्रिग्नोमेट्री यूज करनी पड़ेगी। पहले हम छोटे वाले ट्रायंगल के अंदर ट्रिग्नोमेट्री को यूज करके ये बीसी निकाल लेंगे, बेस निकाल लेंगे। फिर जो बड़े वाला ट्रायंगल है ना, बड़े वाला ट्रायंगल नजर आ गया ए सी डी, ये जो बड़े वाला ट्रायंगल है ए सी डी, इसमें ट्रिग्नोमेट्री यूज करके बड़े वाले ट्रायंगल का बेस निकाल लेंगे, मतलब ए से लेकर सी तक की लेंथ निकाल लेंगे। ए सी में से ये वाला बी सी माइनस करेंगे तो हमारे पास ये ए बी की लेंथ आ जाएगी। कितना डिस्टेंस वो बॉय आगे की तरफ मूव करके आ गया था वो निकल आएगा। क्लियर हुआ? चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। पहले छोटे वाले ट्रायंगल की बात करेंगे। छोटे वाले ट्रायंगल का नाम क्या है? बी सी डी। छोटा ट्रायंगल नजर आ गया आपको, बी सी डी। एंगल के जो सामने वाली साइड होती है उसे बोलते हैं परपेंडिकुलर। तो सी से लेकर डी तक ये हमारा परपेंडिकुलर है। यहाँ पे एंगल सी 90 का होगा। एंगल के 90 के सामने वाली जो साइड है वो हाइपोटेन्यूज होती है। ये जो नीचे वाली साइड है तीसरी साइड, ये फिर बेस है। तो परपेंडिकुलर की लेंथ हमें पता है और बेस की लेंथ हमने फाइंड करनी है। परपेंडिकुलर अपॉन बेस, वो तो tan थीटा होता है ना, तो tan को यूज करेंगे। सबसे पहले आपने ट्रायंगल का नाम लिखना होता है। इन ट्रायंगल बी डी सी नजर आ गया, बी डी सी। इस ट्रायंगल के अंदर tan of 60 degree, angle यहाँ पे 60 है ना, तो tan 60, tan होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। एंगल के जो सामने वाली साइड होती है वो परपेंडिकुलर होता है। तो ये सी से लेकर डी तक ये वाली जो साइड है वो परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर की जगह पे आपने सी डी लिखो या डी सी लिखो, एक ही बात है। ये जो नीचे वाली साइड है वो बेस है, बी से लेकर सी तक, तो बेस की जगह पे बी सी लिखा। आगे वैल्यूज पुट करते हैं। tan 60 की वैल्यू होती है under root of three, D C twenty eight point five है, ये देखो 28.5, और ये बी सी हम कैलकुलेट करना चाहते हैं तो बी सी की जगह पे बी सी ही रहेगा। अगले स्टेप में रीअरेंज कर रहे हैं, बी सी इस तरफ आ जाएगा, रूट थ्री इधर आ जाएगा, तो बी सी की वैल्यू आ रही है 28.5 upon under root of three. Denominator के अंदर रूट थ्री नहीं होना चाहिए, इसको ठीक करने के लिए अगले स्टेप में हमें रैशनलाइज करना पड़ेगा। तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के अंदर हमने अंडर रूट ऑफ थ्री से मल्टीप्लाई किया। अंडर रूट थ्री से न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना है, डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई करना है। Under root three multiply by under root three वो थ्री होता है, और थ्री से जब आप ये 28.5 को डिवाइड करोगे तो 9.5 रह जाएगा, और ये रूट थ्री का root three as it is. Clear हो गया? रैशनलाइज किया है। Under root of three multiply by under root of three वो थ्री होता है, और थ्री से इस 28.5 को डिवाइड करेंगे तो 9.5 रह जाएगा, और ये रूट थ्री का root three as it is, 9.5 root three आ गया।
बीसी की वैल्यू आ गई है। अब आगे चलते हैं, बड़े ट्रायंगल की बात करते हैं। अब ए सी डी, ये जो बड़े वाला ट्रायंगल है ना, उसकी बात करनी है। ट्रायंगल नजर आ गया ए सी डी, तो in triangle A A D C फिर से टैन यूज करेंगे क्योंकि परपेंडिकुलर हमें दे रखा है और ये नीचे वाला बेस हमने फाइंड करना है और परपेंडिकुलर अपॉन बेस वो टैन के अंदर आ रहा होता है। एंगल अब की बार 30 डिग्री है तो टैन 30, टैन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, एंगल के सामने वाली साइड ये लेनी है, ये इस वाली साइड को मत ले लेना, ये वाली साइड थोड़ी आ रही है ट्रायंगल के अंदर, हम तो बड़े ट्रायंगल की बात कर रहे हैं ना, और ट्रायंगल के अंदर ये एंगल के सामने ये वाली साइड है जो कि ट्रायंगल के अंदर आ रही है। तो परपेंडिकुलर होगा डीसी, बेस हमारा है एसी, बड़े वाले ट्रायंगल में बेस एसी है, पूरा बेस लेना है ए से लेकर सी तक। टैन थर्टी की वैल्यू होती है one upon under root of three, ये डीसी दे रखा था 28.5, तो डीसी की जगह पे 28.5, एसी हमने फाइंड करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ से एसी की वैल्यू आ जाती है 28.5 अंडर रूट ऑफ थ्री। क्लियर हुआ? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 28.5 multiply by under root of three, AC की वैल्यू आ गई है। ये बीसी की वैल्यू हमने कैलकुलेट की हुई थी, ये देखो लास्ट पेज पे ये बीसी निकाला हुआ है, 9.5 रूट थ्री आया था, तो इसको लिख दिया दोबारा से BC is equal to 9.5 root three. Finally हमने कैलकुलेट तो ये करना है ना, ए बी की लेंथ निकालनी है ए से लेकर बी तक, तो ए सी में से ये इतना पोर्शन बी सी सबट्रैक्ट कर दे तो ये वाला ए बी रह जाएगा, तो A B is equal to A C minus B C, और ये ए सी और बी सी की वैल्यूज निकाली हुई है, तो ए सी की जगह पे 28.5 रूट थ्री और ये बी सी की जगह पे 9.5 रूट थ्री पुट किया। देखो यहाँ पर भी रूट थ्री है, यहाँ पर भी रूट थ्री है, तो इसके जो आगे वाले नंबर्स हैं ना वो सबट्रैक्ट हो जाएंगे। 28.5 में से 9.5 को माइनस करो तो 19 रह जाता है, तो ए बी की वैल्यू है 19 under root three metre. This is the answer. The distance he walked towards the building is 19 under root three metre. अब चाहो तो रूट थ्री की वैल्यू पुट कर सकते हो, रूट थ्री की वैल्यू या तो 1.73 पुट कर लो या 1.732 पुट कर लो। वैसे न्यूमरेटर में अगर आप रूट को छोड़ोगे तो भी चलेगा, तो 19 root three metre, this is the answer. ये ए से लेकर बी तक ये वाली जो लेंथ है वो 19 अंडर रूट थ्री मीटर है।